studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, studyiq देख रहे हैं आप और मैं हूं वरुण जौहरी। आज ये हमारा सौवां एपिसोड है। सौ एपिसोड पूरे हो चुके हैं और आप लोगों ने जितना प्यार दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों ने सराहा हमारी इस सीरीज़ को, इस रिसर्च को। आगे आपके लिए और भी अच्छे एपिसोड लेकर आएंगे, लेकिन आज का ये जो टॉपिक है, जो आज का एपिसोड है, वो है ओशो के ऊपर। ये एपिसोड रहेगा ओशो के ऊपर, जहाँ पे आपको बताएंगे कि कैसी रही ओशो की ज़िंदगी, क्या उनके साथ रहस्य जुड़े रहे। ये वो स्पिरिचुअल गुरु थे जिनकी लाइफ जितनी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल रही, उससे ज़्यादा उनकी जो डेथ थी, जो उनकी मौत थी, वो मिस्टीरियस बन गई। तो आज आपको ओशो के बारे में सब कुछ बताने वाले हैं। साथ ही साथ में आप लोग अलग-अलग प्रवचन जो ओशो के जो वीडियोस के फॉर्म में रिकॉर्डेड हैं उन्हें सुनते होंगे। कई लोग आजकल सुन भी रहे हैं, सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल भी होते हैं, लेकिन आप में से बहुत कम लोगों को पता होगा कि उनकी असल ज़िंदगी रही कैसी थी, कैसे वो एक प्रोफेसर से एक स्पिरिचुअल गुरु बन गए, कैसे भारत में पहले उनका जो शिष्य थे, जो अंग्रेज़ थे, बाहर से आए फॉरेनर्स थे, वो लोग यहाँ उनके शिष्य बने। इसके बाद उन्हें भारत से अमेरिका क्यों जाना पड़ा, अब अमेरिका जाना भी पड़ा तो अमेरिका में जेल क्यों जाना पड़ा, और क्या वहाँ पे उस जेल में उन्हें स्लो पॉइजन दिया जा रहा था, जहर दिया जा रहा था। और इसके बाद उनकी मौत के बारे में बात करेंगे कि उनकी जो मौत हुई ओशो की भारत में आने के बाद, क्या वो एक नेचुरल डेथ थी, क्या वो एक सामान्य मृत्यु थी, या फिर उन्हें किसी ने जहर दिया था और वो भी उनके करीबी लोगों ने। तो इन सब चीज़ों पे आज बात करने वाले हैं और आपको सब कुछ पता चलेगा। कई सारे सवाल बाद में खड़े हुए ओशो की डेथ के बाद, उन पर भी बात करेंगे और कितने सारे आरोप लगते हैं उस पर भी बात की जाएगी। तो शुरुआत करते हैं आज के इस एपिसोड की। तो साल था उन्नीस सौ इकतीस, नाइनटीन थर्टी वन, और ग्यारह दिसंबर का दिन था जब भारत के दिल मध्य प्रदेश के कुचवाड़ा में ओशो का जन्म होता है। एक बिजनेसमैन थे बाबूलाल जैन, उनके घर में ओशो का जन्म हुआ था। माँ का नाम था सरस्वती जैन। तो यहाँ पे एक जैन परिवार के अंदर ओशो का जन्म होता है और बचपन में इनका जो नाम था वो रखा जाता है माँ बाप के द्वारा चंद्रमोहन। चंद्रमोहन जैन इनका नाम था और इनको जो इनका घर का नाम रखा गया था, निकनेम जो दिया गया था, वो था रजनीश। तो रजनीश इनके माता पिता ने इन्हें नाम दिया। बचपन से ही अगर देखा जाए तो ये बताया जाता है कि बहुत ही क्यूरियस स्वभाव के थे, मतलब हर चीज़ जानने की, हर सब कुछ उन्हें जानना था। इस तरह की एक उनकी आ, आ, मानसिकता थी कि उन्हें हर चीज़ जाननी है और साथ ही साथ में जो एग्जिस्टिंग रीतियां हैं, जिस तरह की रीतियां पुरानी चली आ रही हैं, चाहे वो धार्मिक रीतियां हों, चाहे वो समाज की रीतियां हों, उनके अगेंस्ट में जाकर काम करते थे, उनके अगेंस्ट में सोचना विचारना शुरू कर देते थे। तो ये बचपन से ही दिखता है और ये बताया जाता है कि ये सब उन्हें उनकी दादी माँ जो थी, उनकी जो ग्रैंड मदर थी, उनसे वो काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे।
क्योंकि वो एक बहुत ही ज़्यादा बुद्धिजीवी महिला थी। तो इसके चलते यहाँ पे ओशो का जो बचपन था वो एक सामान्य बच्चे की तरह रहा, लेकिन वो बाकी बच्चों से काफ़ी ज़्यादा अलग थे। और उन्हें अलग क्या करता था इसमें, उनकी सवाल पूछने की, और उसके बाद उन सवाल के जब जवाब मिलते हैं तो उन्हें प्रयोग करने की जो काबिलियत थी। वो हमेशा ये करते थे कि पहले एक जो उनका एक गुण था कि वो सवाल पूछते थे, उसके बाद उसे प्रयोग करते थे। तो ये सारी चीज़ें ओशो में बचपन से ही थी। मानव प्रवृत्ति जो होती है, ह्यूमन साइकोलॉजी जो है, उस पर पैनी नज़र रखना, ये सब उनको बचपन से ही इसका शौक़ था। अब स्कूली शिक्षा जो हुई उनकी, स्कूली शिक्षा जो मध्य प्रदेश में ही हुई, उसके बाद कॉलेज भी मध्य प्रदेश में हुआ। ये हुआ किस तरह से कि स्कूली शिक्षा ख़त्म हुई और 20 साल की उम्र थी जब 1951 में उन्होंने अपना बीए कंप्लीट कर लिया था। बीए कंप्लीट करने के बाद ओशो ने जबलपुर में ही एक हितकरनी कॉलेज है, हितकरनी कॉलेज में दाखिला लिया। अब यहाँ का एक किस्सा आप सुनिए कि क्या हुआ कि हितकरनी कॉलेज में फ़िलासफ़ी के, दर्शन के एक प्रोफेसर हुआ करते थे। तो जब वो प्रोफेसर पढ़ाया करते थे तो ओशो जो थे उनकी क्लास में उनके पढ़ाने के दौरान कई सारे उनसे सवाल करते थे। इन सवालों से वो प्रोफेसर साहब जो थे वो नाराज़ हो जाते हैं। अब जब वो नाराज़ हो गए तो एक समय ऐसा आ गया कि वो अपना कोर्स भी कंप्लीट नहीं करा पा रहे थे ओशो के सवालों के चलते। इस, इन सब के चलते हुए जो प्रोफेसर थे वो प्रिंसिपल के पास चले जाते हैं हितकरनी कॉलेज के, और वहाँ पे उनसे कहते हैं कि अब या तो उन्होंने सीधा अल्टीमेटम दे दिया था कि अब या तो इस कॉलेज में चंद्रमोहन जैन यानी कि ओशो रहेंगे या तो फिर मैं रहूँगा। जब ये बात प्रिंसिपल के सामने आई तो प्रिंसिपल ने ओशो को बुलाया, चंद्रमोहन जैन को बुलाया और कहा कि आपको ये कॉलेज जो है उसको छोड़ना होगा, क्योंकि आपके सवालों के चलते हम यहाँ पे जो टीचर हैं उनको नहीं छोड़ सकते हैं। तो ओशो ने कहा कि मेरी यहाँ कोई गलती नहीं है। प्रिंसिपल का कहना था कि आपकी कोई भी गलती नहीं है और इसी के चलते हम आपको खुद से एक दूसरे कॉलेज में आपका दाखिला कराएंगे, लेकिन आप ये कॉलेज छोड़ दीजिए। तो यहाँ पे अब ये चीज़ सामने आती है तो बड़ी मशक्क़त करनी पड़ी, लेकिन इसके साथ ही बड़ी मुश्किल से डीएन कॉलेज है एक जबलपुर के अंदर, तो डीएन कॉलेज में ओशो का दाखिला करा दिया जाता है। अब सवाल पूछने की प्रवृत्ति यहाँ भी चालू रही। कॉलेज ख़त्म होता है और कॉलेज ख़त्म होने के बाद 26 साल की उम्र ये हो गई थी। 26 साल की उम्र में 1957 वो साल था, उन्नीस सौ सत्तावन, जब रजनीश ने, मतलब जो चंद्रमोहन जैन थे, उन्होंने अपना करियर जो था वो टीचिंग को चुना। उन्होंने अब टीचिंग करियर अपना चुना और टीचिंग करियर सबसे पहले उन्होंने शुरुआत की थी इसकी रायपुर के संस्कृत विश्वविद्यालय से। तो संस्कृत विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी रायपुर से उन्होंने टीचिंग करियर की शुरुआत की। तीन साल यहाँ काम किया और तीन साल के बाद 1960 का वो साल था जब जबलपुर यूनिवर्सिटी जो है वहाँ पे फ़िलासफ़ी के प्रोफेसर बन जाते हैं। अब ये फ़िलासफ़ी के प्रोफेसर बन चुके थे और यहाँ पे उस समय बताया जाता है बहुत ही तेज़ तर्रार प्रोफेसर माने जाते थे अपने समय के। लेकिन अब ये कैसे हुआ कि एक प्रोफेसर स्पिरिचुअल गुरु बन गया?
दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सिर्फ एक ज़रूरी सूचना आपको देना चाहते हैं। अगर आप लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं, यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं, आपका सपना है इस एग्जाम को क्रैक करना, आईएएस बनना, आईपीएस बनना, तो यहाँ पर studyiq बहुत सारे आपके लिए कोर्सेज लेकर आया और वेल स्ट्रक्चर्ड बेस्ट मटेरियल के साथ में, best study material, best faculty के साथ में कोर्सेज हैं। एक बार जाके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर अपने सारे कोर्सेज को चेक कीजिएगा, देखिएगा, और वहाँ पे जाके आपको क्या करना है आपको भली भांति पता है। आपको वहाँ पे अपने कोर्सेज़ की डिटेल चेक करनी है। उसके बाद जब आप उन्हें परचेज़ करेंगे, वहाँ पे आपको एक कोड लगाना है VJLIVE, ये आपका कोड है। VJLIVE को लिखते ही यहाँ पे आपको एक बहुत बड़ा डिस्काउंट मिलता है उन अफोर्डेबल रेट्स पर, और आप अपनी तैयारी को जो है मजबूत बनाते हैं। तो हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। जल्दी से वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जाइए, अपना कोर्स सेलेक्ट कीजिए, परचेज़ करिए, VJLIVE कोड लगाइए, अपनी तैयारी को मजबूत बनाइए। धन्यवाद। तो स्पिरिचुअल गुरु बनने का सफ़र कुछ इस तरह से शुरू हुआ था ओशो का कि जब वो प्रोफेसर थे यूनिवर्सिटी में, जबलपुर यूनिवर्सिटी के अंदर, उसी समय से उन्होंने छोटे-छोटे शिविर लगाना शुरू कर दिए थे, जिन शिविरों में वो राजनीति के ऊपर उस समय की, धर्म के ऊपर, सेक्स के ऊपर बहुत सारे विवादास्पद बयान देते थे, बहुत सारे विवादास्पद लेक्चर्स देते थे, ऐसे प्रवचन देते थे कि लोगों का उन लेक्चर्स को सुनने के बाद में एक तरह से कहा जाए कि लोगों का मन किसी चीज़ का बदल जाता था, वो पूरी तरह से अंदर से, अ, बदल जाते थे, खुल जाते थे एक तरह से। तो इस तरह के लेक्चर्स उन्होंने देना शुरू किए। ये सब चीज़ें चल रही थी जब वो यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे। तो इसके बाद उन्होंने भारत का अलग-अलग जगह पे, अलग-अलग राज्यों के अंदर जाना, शहरों के अंदर जाना शुरू किया, दौरा शुरू किया। ये सारी चीज़ें भी चलती हैं। शुरुआती दौर में इस समय पे उन्हें अब आचार्य रजनीश के नाम से लोग जानने लगे थे। लोग उन्हें अब आचार्य रजनीश कह के बुलाते थे। उम्र हो चुकी थी करीबन अड़तीस साल की, थर्टी एट ईयर्स की उम्र थी। और इस समय पे कुछ दिन बाद ही उन्होंने क्या किया इस, आ, उम्र, इस अवस्था में कि यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर के पद से अपना इस्तीफ़ा दे दिया। उन्हें स्पिरिचुअल गुरु की तरह काम करना इतना पसंद आने लगा था, लोगों को प्रवचन देना इतना पसंद आने लगा था कि उन्होंने यूनिवर्सिटी के उस प्रोफेसर के पद से इस्तीफ़ा दे दिया और अड़तीस साल की उनकी उम्र थी। और 1969 में मुंबई पहुंच जाते हैं। अभी मुंबई पहुंचना किस तरह से हुआ था कि एक साल पहले ही 1968 में, 1968 में उनकी मुलाकात, वो संपर्क में आए थे एक महिला से। दरअसल एक महिला जो थी वो उनके संपर्क में आई थी, कहा जाए बॉम्बे की रहने वाली ये महिला थी जिनका नाम था लक्ष्मी कुरवा। तो लक्ष्मी कुरवा उनकी संपर्क में आती हैं और साथ ही साथ वो ओशो की पहली शिष्या बनती हैं, मतलब पहली फॉलोअर जो ओशो को फॉलो करती थी। और ना सिर्फ पहली शिष्य बनी, वो ओशो की पर्सनल पहली सेक्रेटरी बनती हैं, पहली पर्सनल सेक्रेटरी। इसी के साथ अब ये लोग मुंबई पहुंच जाते हैं। जबलपुर से ओशो लक्ष्मी कुरवा के साथ मुंबई पहुंच गए। मुंबई पहुंचे, लक्ष्मी कुरवा को उन्होंने नाम दिया माँ योग लक्ष्मी।
बेसिकली क्या था कि ओशो के साथ जो भी उनके फॉलोअर जुड़ते थे, जो भी उनके शिष्य बनते थे या शिष्या बनती थी, तो वो उन्हें इस तरह से अलग-अलग नाम दिया करते थे। लड़कियों को जो महिलाएं होती थी उनके नाम के आगे एक नया नाम देकर उनके नाम के आगे वो माँ लगाते थे, और जो पुरुष होते थे उनके नाम के आगे स्वामी लगाया जाता था। इसी के साथ जो नया नाम दिया जाता था तो वो इसलिए करते थे जिससे जो उनके शिष्य हैं वो अपनी पुरानी ज़िंदगी से टोटली कट आउट हो जाएं और इसके बाद में एक अपना नया अध्याय जो है उसको प्रारंभ कर सकें। तो ये सब चीज़ें वो करते थे। अब इसी साल क्या होता है कि ये जो समय चल रहा था, ओशो मुंबई पहुंच चुके थे, जो प्रवचन थे वो लगातार चल रहे थे। लेकिन अब अगला साल आता है 1970, 1970 का वो साल था। मनाली इनका जाना हुआ ओशो का, और मनाली जब वो गए तो वहाँ पे उन्होंने एक मूवमेंट की शुरुआत कर दी। ये वो मूवमेंट है जिसको कहते हैं नियो संन्यास मूवमेंट। नियो संन्यासी मूवमेंट जो था, नियो संन्यासी इंटरनेशनल मूवमेंट, ये इस तरह का मूवमेंट था जो कि पुराना एक ट्रेडिशनल मेथड चला आ रहा है संन्यास का, जो ट्रेडिशनल संन्यास है भारत का, उससे पूरी तरह से विपरीत था, उसके ऑपोजिट था, टोटली अलग था। ओशो का कहना था कि मेरा जो संन्यास है ये ऐसा है जो आपको सब कुछ करने की छूट देता है, आप कुछ भी कर सकते हैं और साथ में आप संन्यासी बनकर भी रह सकते हैं। तो ये उनका कहना था। और इस वैचारिक क्रांति की वजह से बड़ी संख्या में जो लोग थे वो ओशो के साथ लगातार जुड़ते चले गए। इसमें भारतीय भी थे, अंग्रेज़ भी थे, फॉरेनर्स भी थे। अब ये जब मूवमेंट शुरू हुआ, इसके लिए इसके साथ बहुत सारे लोग तो उनके साथ जुड़े ही, लेकिन बहुत से उनके जो विरोधी थे वो भी अब भारत में खड़े होने लगे थे। दरअसल रजनीश ने, आचार्य रजनीश ने यानी ओशो ने बचपन से ही जो उनकी एक प्रवृत्ति थी कि जो पुरानी रीतियाँ धारणाएं जो चली आ रही हैं वो उनके खिलाफ बोलते थे, खड़े हो जाते थे, यही उन्होंने आगे भी जारी रखा था। ये जब वो प्रवचन देते थे तो इस समय पे इस तरह की वो चीज़ें करते थे कि जो सदियों से चली आ रही धार्मिक धारणाएं हैं, रीतियां हैं, कर्मकांड हैं, उनके खिलाफ अपनी आवाज़ उठाते थे। एक तरह से कहा जाए कि ओशो का मानना ये था कि संगठित धर्म जो होता है वो लोगों में आध्यात्मिक जो ज्ञान है उसको बढ़ाने की बजाय वो लोगों को विभाजन करता है, उनको डिवाइड करता है। ये उनका मानना था। वो ये मानते थे कि धर्म और राजनीति जो है वो एक ही सिक्के के दो अलग-अलग पहलू हैं, जिनका उद्देश्य एकमात्र यही है कि लोगों का पर नियंत्रण किया जा सके, लोगों को अपने कंट्रोल में रखा जा सके। तो उनका ये कहना था कि धर्म और राजनीति एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। ये सारी चीज़ें जब वो यहाँ करते थे, साथ में नियो संन्यासी मूवमेंट भी चल रहा था। इसके तहत कई सारे अंग्रेज़ आने लगे भारत में, अंग्रेज़ आके ओशो के साथ जुड़ने लगे। इसी दौरान क्या हुआ कि उनकी मुलाकात इंग्लैंड की एक महिला से होती है। इंग्लैंड की इंग्लैंड की एक लड़की आई थी उनके पास में, जिसका नाम था क्रिस्टीना वुल्फ स्मिथ। तो क्रिस्टीना वुल्फ स्मिथ ये जो लड़की थी, इससे मुलाकात होती है। रजनीश ने, ओशो ने उन्हें अपना, उनका एक संन्यासी नाम दिया उस लड़की को, जिसके बाद में वो उन्हें माँ योगा विवेक बुलाते थे और बाद में उन्हें जाना गया माँ प्रेम निर्वाणों के नाम से। ये नाम याद रखिएगा, माँ प्रेम निर्वाणों। आगे जाके आपको इस स्टोरी में उनका भी जिक्र आगे बहुत जगह मिलने वाला है।
तो अब ये जो माँ प्रेम निर्वाणो थी, इनके नाम से इन्हें जाना जाता था और बताते हैं कि ओशो ये कहते थे कि ये जो प्रेम निर्वाणो हैं ये उनकी पुराने जन्म की दोस्त हैं, वो उनको अपने पिछले जन्म की दोस्त मानते थे, उनकी सबसे करीबी भी थी और साथ ही साथ में बता दें आपको कि उनकी काफ़ी लंबे समय तक गर्लफ्रेंड भी रही, उनकी प्रेमिका भी रही माँ प्रेम निर्वाणो। तो अब यहाँ पे ये क्या था, ये समय के दो साल निकलते हैं, 1970 का साल था ये, दो साल निकले, बहत्तर आया और बहत्तर में भारत में विदेशी पर्यटक जो थे वो इतनी बड़ी संख्या में आने लगे ओशो के लिए, जो उनसे आकर्षित होकर यहाँ पे आते थे। अब उनके, उनसे मिलने के लिए काफ़ी सारे जब पर्यटक आने लगे, जब लोग आने लगे बाहर से उन्हें विज़िट करने के लिए, तो उस समय पे जो उनकी पर्सनल सेक्रेटरी थी, जो पहली पर्सनल सेक्रेटरी ओशो की रही थी, जो जिनका नाम था माँ लक्ष् योग लक्ष्मी, तो उन्होंने बड़ी सावधानी से वो यहाँ पे क्या करती थी मिलने के लिए कि लोगों को चुनती थी। और कैसे चुना जाता था, सबसे पहले सारे लोगों को डायनेमिक मेडिटेशन सेंटर में भेज दिया जाता था। वहाँ पे शामिल होने के बाद कहा जाता था कि ओशो से बाद में अब उनकी, अब उनकी ओशो से उसके बाद मुलाकात कराई जाएगी। तो यहाँ पे उनकी मुलाकात कराई जाती थी। इस समय ओशो जो थे वो सुबह छः बजे मुंबई में चौपाटी बीच पर, चौपाटी के पास जो बीच है वहाँ पे अपने प्रवचन दिया करते थे। ये सारी चीज़ें चलती थी। उनके प्रवचन इस तरह के थे कि बिना किसी लाग लपेट के सीधी बात जो थी वो सामने वाले को समझा दिया करते थे, बता दिया करते थे। कई सारे अमीर से अमीर लोग, कई सारे अलग-अलग धर्मों के लोग, जातियों के लोग ओशो के प्रवचनों में आते थे। विदेशी बहुत सारे आते थे, भारतीय बहुत सारे शामिल थे और उन्हें काफ़ी ज़्यादा दान दिया करते थे ये लोग। दान उन्हें बहुत ज़्यादा मिलता था और वो इस बात को ओशो जो थे आचार्य रजनीश, वो इस बात को खुलकर एक्सेप्ट करते थे कि हाँ मुझे दान मिलता है। और एक बार उन्होंने ऐसा कह भी दिया था, उन्होंने कहा था कि बाकी जो सारे रिलीजन्स हैं वो गरीबों को देखने में लगे हुए हैं। जो उन्होंने इस तरह से कहा था कि all of the religions are looking after the poor, at least leave me alone to look to look after the rich. मतलब सारे ही रिलीजन, जो सारे धर्म हैं वो गरीबों को देखने में लगे हुए हैं, कम से कम मुझे छोड़ दो जिससे मैं अमीरों को देख सकूं। I am the rich man's guru, मैं अमीर आदमियों का गुरु हूँ। तो ये उन्होंने इस तरह के अपने स्टेटमेंट दे दिए थे ओशो ने। तो भली बात ही इस चीज़ को मानते थे और जानते थे, सबके सामने एक्सेप्ट भी करते थे कि वो दान उनके पास बहुत सारा आता है, पैसा यहाँ पे लगातार आता जा रहा था। इसके साथ ही आपको बता दें, ओशो अपने हर शिष्य को, जो भी उनके फॉलोअर होते थे, उन्हें लकड़ी का एक, लकड़ी से बनी हुई एक माला देते थे जिसमें एक लॉकेट होता था बीच में, और उस लॉकेट के दोनों तरफ ओशो का फोटो होता था। और ये अनिवार्य था हर किसी के लिए, जो भी एक तरह से उनके सन्यासी जो उनके साथ रहते थे, कि वो लोग इस लॉकेट को पहन कर रखें। तो उस लॉकेट, लॉकेट को वो पहन कर रखें। साथ में उन्होंने एक, एक और चीज़ शुरू की थी कि उनके जो भी फॉलोअर्स होंगे वो नारंगी कलर के या फिर लाल कलर के कपड़े पहनेंगे, और ये ज़रूरी था कि वो कपड़े जो हैं वो ढीले कपड़े हों।
ये इसलिए था, उनका कहना इस तरह का है कि आसानी से शरीर से जो ऊर्जा का संचार है शरीर के अंदर वो अच्छे से हो सकता है इस तरह जो आप ढीले ढीले कपड़े आप पहनते हैं, तो आप ढीले कपड़े पहनिए। अब ये जो ड्रेस कोड था लाल और नारंगी कलर के कपड़े पहनने का, इससे ये भी होता था कि जो आम नागरिक था भारत का अलग अलग जगह पे, वो लोग ओशो के जो शिष्य थे या उनसे जुड़े हुए लोग थे उन्हें आसानी से पहचान लेते थे कि ओशो के जो लोग हैं वो अलग अलग जगह घूम रहे हैं, यहाँ पे उनसे मिलने आ रहे हैं, उनके फॉलोअर्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो ये यहाँ से इससे नंबर ये जो था नारंगी और लाल कपड़े पहनने वाले शिष्यों का, सन्यासियों का, ये लगातार अब बढ़ता भी गया। ये नंबर बढ़ रहा था, लेकिन कुछ ही दिनों के बाद हुआ क्या, मुंबई में अभी तक ओशो रह रहे थे, कुछ ही दिनों के बाद मुंबई में उन्हें रहना कठिन लगने लगा। एक तरह से क्या था कि मुंबई का जो बारिश, तेज़ बारिश, मानसून जो है, उससे उन्हें एलर्जी और सांस की दमा, एक तरह से दमे की प्रॉब्लम हो गई थी, उन्हें सांस लेने में दिक्कत होती थी। तो इन सब चीज़ों के चलते उनके जो विदेशी सन्यासी थे जो उनके साथ में ही मुंबई में रहने लगे थे, उनकी भी तबीयत बिगड़ने लगी थी मुंबई के मानसून के चलते। तो यहाँ आप ओशो ने अपनी जो उनकी पर्सनल सेक्रेटरी थी माँ योग लक्ष्मी, उन्हें कहा कि आप मुंबई के आसपास ही कोई एक ऐसी जगह देखिए जहाँ पे मौसम भी ठीक रहे, नॉर्मल मौसम रहे एवरेज, और इसके साथ ही वहाँ पे हमारे लोगों को भी कोई दिक्कत ना आए। तो अब ये बताया जाता है कि जगह ढूंढने के लिए कहा गया। 1974 का ये साल था, 1974 का। 1974 में जो उनकी सेक्रेटरी थी माँ योग लक्ष्मी, वो मुंबई से पुणे जाती हैं। पुणे गई और उस दिन में बताया जाता है उन्होंने छः प्रॉपर्टीज़ देखी थी अलग अलग पुणे के अंदर। छः प्रॉपर्टीज़ देखी जिसमें कोरेगांव पार्क और मुंडवा जो प्रॉपर्टी थी वो भी शामिल थी। यहाँ पे जितने भी लोग थे पुणे के अंदर, ओशो के कई सारे ऐसे फॉलोअर्स थे जो वहाँ पे थे, उनकी मदद से सारी प्रॉपर्टीज़ देख चुकी थी और एक तरह अपना मन भी बना चुकी थी कि फाइनल जो उन्हें जिस प्रॉपर्टी को करना था। योग लक्ष्मी चाहती थी कि मुंडवा की जो प्रॉपर्टी है वो ज़्यादा सही रहेगी ओशो के आश्रम के लिए, एक परमानेंट आश्रम उन्हें क्योंकि यहाँ पे बनाना था। और वो अपना मन बना के यहाँ पे मुंबई वापस आ जाती हैं, जिससे वो ओशो से अप्रूवल ले सकें, उन्हें बता सकें उन्होंने क्या क्या वहाँ पर सर्च किया है किन किन प्रॉपर्टीज़ को। लेकिन इस बीच में हुआ क्या था कि जो कोरेगांव की प्रॉपर्टी थी पुणे में, जब वो उस 1.5 एकड़ का जो प्लॉट था जहाँ पे वो प्रॉपर्टी हुआ करती थी, जब वो उसको विज़िट कर रही थी, देख रही थी, तो उस बीच में एक पेड़ के नीचे वो खड़ी थी जो कि बादाम का पेड़ था, आलमंड ट्री था वो। तो वहाँ पे एक बादाम जो था वो नीचे गिरता है और उसके बाद वो उस बादाम को उठा के मुंबई अपने साथ ही ले आई थी। यहाँ पे जब वो ओशो को बताने लगी मिलने के बाद कि इस इस तरह से देखा है पुणे के अंदर प्रॉपर्टी, ये है जगह, तो यहाँ उन्होंने ये भी दिखाया कि ये एक बादाम है जो कि जो कोरेगांव में एक प्रॉपर्टी है पुणे के अंदर, वहाँ से मैं लाई हूँ इसको। कौन, माफ़ कीजिएगा, पूरा नाम था जगह का कोरेगांव पार्क, तो जो वहाँ की प्रॉपर्टी है तो वहाँ से मैं इसको लाई हूँ इस बादाम को। जैसे बताते हैं कि जैसे ही ओशो ने उस बादाम को देखा उन्होंने एक शब्द में, एक सेंटेंस में ये क्लियर कर दिया था कि उनका मन क्या है। उन्होंने कहा कि बिना कुछ देखे आप कोरेगांव पार्क का जो प्रॉपर्टी है उसको फाइनल कर दीजिए, हमें कहीं और आश्रम नहीं बनाना, हम कोरेगांव पार्क में ही अपना आश्रम जो है वो बनाने वाले हैं। तो अब साल चौहत्तर था ये 1974, जब पुणे की जो प्रॉपर्टी थी कोरेगांव पार्क में, जिसका नंबर था 33 कोरेगांव पार्क और दूसरा था आ, आपका 17, बंगलो नंबर 17। तो यहाँ पे जो दोनों प्रॉपर्टी थी, 33 कोरेगांव पार्क को ओशो का रेसिडेंस बनाया जाता है और जो दूसरी प्रॉपर्टी बंगलो नंबर 17 उसको यहाँ पे ऑफिस बनाया जाता है पूरे आश्रम का। तो ये काफ़ी बड़े एरिया में फैली हुई प्रॉपर्टीज़ थी और बाद में जाके इनका नाम भी चेंज किया गया। जो पहली प्रॉपर्टी थी उसको लाओजू हाउस कहा जाता था, उसके बाद कृष्णा हाउस दूसरी को कहा जाता था। ये दोनों प्रॉपर्टी चल रही थी। इस बीच में अब ओशो की जो पॉपुलैरिटी थी वो इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी थी कि बताते हैं कि साल के 20 से तीस हज़ार लोग ओशो से मिलने आया करते थे और इन आश्रमों में भी करीबन ढाई से तीन हज़ार लोग रहा करते थे पुणे के उस आश्रम में। अब यहाँ पे जो आश्रम था वो पूरी तरह शुरू हो जाता है। स्पेस जो था आसपास का वो समय के साथ बढ़ता गया और जगह को एक्वायर करते गए और जगह इनके साथ में आ चुकी थी। पुणे के आश्रम को नाम दे दिया गया था ओशो कम्यून इंटरनेशनल पुणे। तो ये सब यहाँ पे था। लेकिन अब अचानक से पुणे से जब भारत में सब कुछ सही चल रहा था तो फिर अचानक से अमेरिका जाना कैसे होता है, इसके बारे में बात करते हैं। दरअसल साल 1979, पाँच साल के बाद में पुणे में लगातार पाँच साल तक यहाँ पे ओशो का जो आश्रम था वो चलता है। पाँच साल के बाद में उनकी एक किताब आई 1979 में, संभोग से समाधि की ओर। ये जो किताब थी, इस किताब के आने के बाद में भारत के अंदर कई लोगों ने, बड़ी संख्या में लोगों ने इस किताब को ऐसे माना कि ये पोर्नोग्राफी की किताब है। ये एक ऐसी किताब है जिसमें जो लोगों की भावनाओं को चोट पहुंचा रही है, उन लोगों की, उन साधु संतों की, भारत के ऐसे वर्ग की जो लोग सेक्स के बारे में खुले तौर पर बात नहीं कर सकते। तो ये सारी चीज़ें सामने आती हैं। ओशो का बहुत ज़्यादा विरोध हुआ और ये कहा गया कि इस किताब के माध्यम से ओशो जो है, जो बाकी जो धर्म है उनको ललकार रहे हैं, एक तरह से ऐसी चीज़ इन्होंने इस किताब से की है। किताब लिखकर वो सेक्स को दबाने वाली जो सोच थी जिन साधु संतों की या जो बाकी अलग लोगों की, वो उनके दुश्मन बन चुके थे एक तरह से ओशो इस किताब को लिखने के बाद। तो ये बताया जाता है कि जब ये किताब आई तो काफ़ी ज़्यादा बवाल इस पर हुआ। इसके साथ ही ओशो ने आश्रम के अंदर क्या शुरू किया था पुणे में कि उन्होंने कई सारी थेरेपीज़ देना शुरू कर दिया था लोगों को। अलग अलग स्पिरिचुअल थेरेपीज़ भी होती थी इसमें और पानी की तरह पैसा इस समय उस आश्रम में लगातार आ रहा था, ऐसा बताया जाता है।
इन थेरेपीज़ में एक थेरेपी बहुत ज़्यादा फेमस होने लगी, बहुत ज़्यादा पॉपुलर होने लगी, जिसके लिए सबसे ज़्यादा जिसको जिस उस आश्रम को सबसे ज़्यादा महत्व उसको दिया जाता था, काफ़ी लोग आते थे। ये थेरेपी थी सेक्स थेरेपी। तो यहाँ पे सेक्सुअलिटी से जुड़े हुए जितने भी एथिकल मुद्दे थे, एथिकल इश्यूज़ थे, या रोक टोक जो भारत में चली आ रही थी, ओशो के उस पुणे के आश्रम में उन सभी रोक टोक को, उन सभी एथिकल इश्यूज़ को ताक पर रख दिया गया था, एक तरह से आप ये समझ लीजिए। ये सारी चीज़ लगातार चलती है। इसी दौरान ओशो को एक और अपने शिष्य मिलते हैं। अब ये यहाँ पे इस शिष्य का जिक्र क्यों हो रहा है, इनको आपको ध्यान में रखना है। ये शिष्य थे जॉन एंड्रयूज। जॉन एंड्रयूज जिसे बाद में ओशो ने नाम दिया अमृतो। अमृतो ओशो ने उन्हें नाम दिया। ये जो जॉन एंड्रयूज थे ये पाकिस्तान में इनका जन्म हुआ था और एक ब्रिटिश डॉक्टर थे, और 79 के बाद से ही उनके ओशो के जो थे ये पर्सनल फिजिशियन बन चुके थे। ये भी आके अब ओशो के साथ में यहाँ पे रहा करते थे। ओशो की जो डेथ हुई है, जो मौत उनकी हुई, उससे गहरा नाम इनका जुड़ा रहा है, तो ये भी आपको आगे पता चलने वाला है। तो अब बहरहाल पुणे के आश्रम में 1981 में ये जो लोग थे उनका आना, जो जो संख्या बताई जाती है, बताई जाती है 30 से पैंतीस हज़ार लोग सालाना यहाँ पे आया करते थे 1981 तक। लेकिन अब इस दौरान क्या होने लगा कि जगह अब छोटी पड़ने लगी, पुणे का जो आश्रम था वो छोटा पड़ने लगा। और एक और चीज़ जो यहाँ पे हुई थी वो बताई जाती है कि विदेशियों के आने से आश्रम में जो गतिविधियाँ चलती थी उनकी वजह से 1977 से 78 के बीच में जो प्रधानमंत्री थे हमारे मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई के साथ में यहाँ पे उस जो आश्रम था ओशो का, उनकी खटपट हो जाती है कि आपके आश्रम में कुछ गलत चीज़ें इस तरह की चल रही हैं और विदेशी बहुत ज़्यादा आ रहे हैं इस तरह की चीज़ों पर। तो अब ये जो खटपट हुई तो बताते हैं कि यहाँ पे निर्णय लिया गया आश्रम के द्वारा कि अब भारत से बाहर जाया जाएगा। अब भारत से बाहर जाएंगे और कहाँ जाएंगे तो नॉन बनाया जाता है कि अब अमेरिका जाया जाएगा। तो 31 मई 1981 का वो दिन था जब मुंबई से ओशो जो हैं वो अपने सारे करीबी लोगों के साथ में अमेरिका के लिए रवाना यहाँ से हो जाते हैं। ओशो दरअसल पहले भी यूएस जा चुके थे, अमेरिका जा चुके थे मेडिकल वीज़ा पर, क्योंकि उनको प्रोलैप्स डिस्क जो है उसकी वजह से उनको दिक्कत थी, तो वहाँ पे उसके ट्रीटमेंट के लिए लगातार जाते थे। उनकी पीठ में कमर में दर्द भी बहुत ज़्यादा रहता था, तो इन सब के चलते उनको अमेरिका पहले भी जाना हुआ था। लेकिन ये दिन था 31 मई 1981 जब वो अमेरिका के लिए निकल गए थे। बताया जाता है कि जो प्लेन था उसकी जो फर्स्ट क्लास की सीट्स थी वो ओशो के जो उनके करीबी लोग थे उनके लिए बुक थी। ओशो उसमें खुद सवार थे और ये सहयोगियों के लिए उन्होंने बुक कर रखी थी सीट्स, और उसके बाद ये लोग यहाँ पे अमेरिका पहुँच जाते हैं। ओशो के पीछे पीछे करीबन ढाई हज़ार जो आश्रमवासी थे, जो आश्रम के अंदर रहते थे उनके साथ में, वो भी अमेरिका के लिए निकल ले निकल जाते हैं, निकल उसका रुख कर लेते हैं।
इन लोगों में बता दें आपको कि उस समय की बॉलीवुड की एक बहुत बड़ी हस्ती, एक मशहूर फिल्म अभिनेता विनोद खन्ना भी शामिल थे। विनोद खन्ना भी ओशो के उस आश्रम में पुणे में जाया करते थे और वहाँ पे उसके बाद वो भी अमेरिका उनके साथ में गए थे। इसी बीच ओशो ने क्या किया कि बताते हैं कि वो यहाँ से उनके पास में कई सारी रोल्स रॉयस पहले से थी, जो बहुत ही सबसे ज़्यादा एक तरह से कहा जाए कि महंगी गाड़ियों में शुमार है रोल्स रॉयस। तो रोल्स रॉयस उनके पास पहले छः हुआ करती थी और अमेरिका जाने के बाद में बताते हैं कि करीबन तिरानवे रोल्स रॉयस गाड़ियाँ ओशो के काफिले में शुमार हो गई। उनके पास तिरानवे रोल्स रॉयस गाड़ियाँ हुआ करती थी। लेकिन यहीं से अब ओशो के बुरे दिन भी शुरू हो चुके थे। वो किस तरह से हुआ था ये आपको बताते हैं। शुरुआत में जब अमेरिका पहुंचे तो ओशो रहना शुरू करते हैं, जो आचार्य रजनीश थे वो रहना शुरू करते हैं मॉन्ट क्लेयर में, न्यू जर्सी के अंदर। इधर न्यू जर्सी के अंदर ये रह रहे थे। इनके जो फॉलोअर्स थे, जो लोग थे, क्योंकि सारे कई सारे ऐसे लोग थे जो काफ़ी ज़्यादा अमीर थे, पैसे वाले लोग थे, तो इन्होंने यहाँ पे डेनवर के अंदर जब तक ये टेम्प्रेरी अपना स्टे ले रहे थे न्यू जर्सी में, मॉन्ट क्लेयर में, इनके फॉलोअर्स ने एक मेडिटेशन सेंटर बनवा दिया डेनवर के अंदर। इसी के बाद उन्होंने एक और नई जगह का निर्माण शुरू कर दिया इनके फॉलोअर्स ने ओशो के, जिसको नाम दिया गया रजनीशपुरम। ये जो रजनीशपुरम था ये इन्होंने अमेरिका के ओरेगॉन स्टेट में, अमेरिका के ओरेगॉन स्टेट में एक बड़ा सा आश्रम बनाया था, जिसका एरिया लगभग साठ हज़ार एकड़ बताया जाता है। साठ से चौंसठ हज़ार एकड़, क्योंकि कई जगह अलग अलग प्रमाण इसके मिलते हैं तो फिगर्स अलग अलग मिलते हैं, तो करीबन साठ से चौंसठ हज़ार एकड़ में एरिया में ओरेगॉन स्टेट में अमेरिका के, यहाँ पे ये आश्रम बसा दिया गया था और इसको नाम दिया गया था सिटी ऑफ रजनीश, रजनीशपुरम। तो ये यहाँ पे आश्रम बसा चुके थे। अब इसके बाद जब अमेरिका में जाके ओशो ने इतनी बड़ी एक तरह से पैमाने पर अपना स्पिरिचुअल जो ज्ञान था वो देना शुरू किया, तो यूएस में यहाँ पे अलग अलग चीज़ें उनके साथ में होने लगी और यूएस सरकार भी इसमें सामने एक तरह से उन पर पैनी नज़र रखने लगी थी। हुआ क्या कि ओशो के उन ध्यान केंद्रों में, ओशो के उन स्पिरिचुअल प्रवचनों में अमेरिका से लेके यूरोप तक के बड़े बड़े लोग, जहाँ पे उनमें कई सारे ऐसे लोग शामिल थे जो कि टीचर्स थे, लॉयर्स थे, कई सारे डिप्लोमेट्स थे, डिप्लोमेट्स की हाउस वाइफ्स थी, ये सारे लोग वहाँ पे लगातार पहुँचते थे और इनमें से अक्सर ज़्यादातर लोग बहुत ही अमीर, बहुत ही वेल्दी हुआ करते थे। आपको बता दें कुछ उदाहरण जो उनके फॉलोअर्स थे, जो उनके आश्रम यूएस में आते थे उनके प्रवचन सुनने, उसमें केसर विलियम सेकंड, जो जर्मनी के केसर विलियम सेकंड थे, उनके पोते थे, उनके पोते जो थे, ग्रैंडसन थे, वो आते थे। हैनोवर के जो प्रिंस थे वो यहाँ पे आते थे और साथ में ऐसे कई सारे बड़े लोग यूएस के आसपास के बड़े कंट्रीज़ के ओशो के इस यूएस वाले आ, सेंटर में, आश्रम में पहुंचा करते थे। ये सब चीज़ें चलती हैं, लेकिन अमेरिका के अंदर अब इन चीज़ों से दिक्कत होने लगती है। दरअसल अमेरिका में पहले भी एक इस तरह के आ, एक इस तरह का सेल्फ जो खुद को गॉड कहने वाले से खुद को भगवान कहने वाला एक शख्स था, वो आया था जिसका नाम था जोन्स। बताते हैं कि ये जोन्स जो था उसने एक ऐसी ही बड़ी एक जगह में जोन्स टाउन बसा दिया था अपने ही नाम से एक शहर उसके फॉलोअर्स ने, और उसके फॉलोअर इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे जोन्स से कि वहाँ पे जब ये एक एक बड़ी कहानी है ये, जिसको बाद में हम एक एपिसोड में कंक्लूड करेंगे, आपके लिए एक एपिसोड इसके ऊपर भी बनाएंगे। तो जोन्स टाउन की एक ऐसी कहानी थी जहाँ पे बताया जाता है कि इन्वेस्टिगेशन हुई, इन्वेस्टिगेशन में एक ऑफिसर को वहाँ पे मारा गया। उसके बाद में पूरे जो लोग वहाँ पे रहते थे 900 लोगों से वहाँ पे सुसाइड करवा लिया गया। मतलब 900 लोगों ने अपनी ही मर्ज़ी से अपनी जान दे दी, इतने ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे वो जोन्स से। तो यहाँ पे एक ऐसा ही एक खुद को भगवान बताने वाले जोन्स की कहानी यहाँ पे अमेरिका पहले भी देख चुका था, पहले भी एक ऐसा केस देख चुका था। तो अब जब ये चीज़ हुई तो अमेरिका में दिक्कतें बढ़ने लगी थी। और उसके बाद ओशो के आश्रम के अंदर, ओशो के उस ओरेगॉन में जो आश्रम था उसमें किस तरह की फैसिलिटीज़ थी उसकी खबरें जब बाहर आई तो और ज़्यादा दिक्कत होने लगी। दरअसल उस आश्रम के अंदर 160 होटल रूम थे, एक शॉपिंग मॉल था, एक मीटिंग हॉल था, और इसी के साथ में जो प्राइवेट सिक्योरिटी होती है, प्राइवेट सिक्योरिटी फोर्स खुद की वहाँ पे मौजूद रहा करती थी सेफ्टी सुरक्षा के लिए। तो ये सारी चीज़ें आगे जाके अब इस आ, पूरे अमेरिका वाले केस में ओशो के दिक्कत बनने वाली थी। तो अब क्योंकि इस समय तक अमेरिका जो था परेशान होने लगा था ओशो से, वहाँ की सरकार परेशान होने लगी थी। और ये क्यों हो रहा था? क्योंकि ओरेगॉन स्टेट के आसपास के जो लोग थे वो कई काफ़ी ज़्यादा परेशान होने लगे थे, जो अमेरिका के खुद के यूएस के नागरिक हैं। कई बार ऐसी कंप्लेंट भी आई इस आश्रम के लिए ओशो के कि वहाँ पे जो लाफिंग गैस होती है उसका मिसयूज़ किया जा रहा है वहाँ पे। साथ में ये भी बताया गया कि उन्होंने जो रजनीशपुरम ये जो जगह बसा रखी है उनके फॉलोअर्स ने, उसमें हज़ारों होमलेस जो लोग हैं जिनके पास घर बार नहीं है उनको यहाँ पे पनाह दी जा रही है। और इन लोगों को इसलिए पनाह दी जा रही है जिससे कि आने वाले जो आगे इलेक्शंस हैं, जो कि वहाँ पे उन्नीस सौ चौरासी में इलेक्शंस होने थे, वास्को काउंटी इलेक्शंस, उसमें ओशो के जो रजनीशपुरम का कोई कैंडिडेट कैंडिडेट खड़ा होगा, उसके बाद ये लोग वोटर्स को बायस तरीके से आ, उनको अपनी तरफ लाएंगे और फिर वो लोग यहाँ पे जीत जाएंगे। अपनी संख्या बढ़ा रहे हैं बेसिकली ये लोग यहाँ पे होमलेस लोगों को, यहाँ पे हज़ारों होमलेस लोगों को अपने पनाह देके। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे बताई गई। और ये किस तरह से बताई गई कि ओरेगॉन स्टेट के ही जो लॉयर्स थे उन्होंने चैलेंज कर दिया। उन्होंने ये कहा कि ये जो रजनीशपुरम है ये यहाँ पे हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल सेपरेशन, एक तरह से कॉन्स्टिट्यूशनल इसको सेपरेशन को स्टेट और चर्च के बीच में जो चीज़ है उसको यहाँ पे वॉयलेट कर रहा है, क्रिएट कर रहा है। और इसी के साथ में 1984 का जो वास्को काउंटी इलेक्शन है उसके लिए ये लोग ऐसा कर रहे हैं जिससे वोटर्स को बायस कर सके अपनी तरफ और रजनीश के जो कैंडिडेट हैं वो यहाँ पे जीत जाएं। अमेरिका सरकार ने अब इसकी इन्वेस्टिगेशन करना शुरू की कि आखिर इस बात में कितनी सच्चाई है, क्या चीज़ है। इसी समय क्या होता है कि सितंबर के महीने में ही, ये जो उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ तिरासी चौरासी की बात है, सितंबर के महीने में ओरेगॉन शहर के सात सौ इक्यावन लोग, 751 लोग फूड पॉइजनिंग का शिकार हो जाते हैं। फूड पॉइजनिंग यहाँ पे होती है और इसके साथ जब इसकी तहकीकात की गई तो ये सामने आता है यूएस को कि ओशो की एक शिष्या है, ओशो की फॉलोअर हैं, माँ आनंद शीला, उन पर यह पूरा आरोप लगा दिया गया कि माँ आनंद शीला जो हैं उन्होंने ओरेगॉन की पॉपुलेशन को, जो जगह की आसपास के लोग हैं जो आगे वोटिंग करेंगे, उन पर बायो टेरर अटैक किया है। बायो टेरर अटैक करके उन लोगों को बीमार कर दिया गया, फूड पॉइजनिंग उन्हें हुई, जिससे कि वोटर मतदान करने ना जा पाएँ, वोटर मतदान ना कर पाएँ। इसके बाद इन्वेस्टिगेशन जो हुई तो माँ आनंद शीला को यहाँ पे सज़ा भी सुनाई गई। ये सब चीज़ें जब हुई तो ओशो के और उनके आश्रम के ऊपर कई सारी पाबंदियाँ लगा दी गई। उसके बाद में उन पे चार्जेस कई सारे लगा दिए। बताते हैं कि करीबन 35 चार्जेस यूएस ने ओशो के ऊपर लगा दिए थे। और इसी के साथ होता क्या है कि एक महीने बाद ही आचार्य रजनीश यानी ओशो और उनके साथ अलग-अलग फॉलोअर्स को इमिग्रेशन फ्रॉड के चार्जेस में उनके ऊपर प्रोसिक्यूशन, मतलब उनके ऊपर सज़ा उन्हें देने वाले थे यूएस में। उन पे ये चार्जेस इमिग्रेशन फ्रॉड के लगा दिए गए थे। 28 अक्टूबर 1985 का वो दिन था जब ओशो को साथ में उनके जो जयेश, जिसको, जिनका नाम था आ, मा, आ, माइकल ब्राइन, और जो अमृतो थे जिनका असली नाम था जॉन एंड्रूज, इन्हें यहाँ पे नॉर्थ कैलिफोर्निया के चार्लोट एयरपोर्ट से पकड़ लिया जाता है। इस तरह से फेडरल एजेंट्स ने यूएस के पकड़ा था इन्हें, और ये बताते हुए पकड़ा था कि जब इन पे चार्जेस लगाए गए हैं इमिग्रेशन फ्रॉड के, इसके बाद ओशो और इनके जो बाकी फॉलोअर्स थे ये लोग यहाँ से भाग रहे थे बर्म्यूडा अपने प्राइवेट जेट में, इसलिए इनको यहाँ पे पकड़ लिया गया है जिससे वो प्रोसिक्यूशन से बच, बच सकें, सज़ा से बच सकें। यहाँ पे अब ओशो के साथ में क्या किया जाता है, उन्हें पहले तो जेल में रखा गया, उन्हें कैद करके रखा गया। इसके बाद उनकी कई बार उनकी जो बेल थी उसको भी नहीं ना उनको उसको नज़रअंदाज किया गया, बेल नहीं दी गई। और इसके बाद जब उन्हें छोड़ा जाता है तो इस तरह छोड़ा जाता है इस शर्त के साथ में कि पहले तो वो चार लाख डॉलर का जो फ़ाइन है वो देंगे यूएस को, यूएस सरकार को, और बाद में पाँच सालों तक ये वापस यहाँ पे नहीं आएंगे कंट्री में, देश में। तो ये सारी चीज़ें होती हैं और इसी के बाद ओशो जो हैं वो हमेशा के लिए अमेरिका को अलविदा कह देते हैं। अमेरिका सरकार के दबाव के चलते 21 देशों ने दुनिया भर के ओशो को या तो निष्कासित कर दिया था या फिर उन्हें अपने देश के अंदर एंट्री देने से ही मना कर दिया था। 21 देशों ने, इन देशों में Greece, Italy, Switzerland, Sweden, Great Britain, Germany, Canada और स्पेन शामिल हैं। तो ये सारे देश थे जिन्होंने यहाँ पे उन्हें पनाह देने से ही मना कर दिया था जब वो अलग-अलग जगह पे गए अमेरिका से निकलने के बाद। लेकिन कहीं भी जब उन्हें पनाह नहीं मिली तो वापस से एक बार फिर से ओशो, आचार्य रजनीश भारत आते हैं परमानेंटली। अब वो भारत आ गए, 1986 का वो साल था, उन्नीस सौ छियासी, छियासी में भारत आते हैं। और भारत आए भी तो कैसे थे कि उनके साथ में करीबन बताते हैं 4 टन का लगेज था, 4 टन बैगेज उनके साथ में था, जिसमें रेफ्रिजरेटर, फ्रिज, आपके एयर कंडीशनर, तो ये सारी चीज़ें उनके अलग-अलग फर्नीचर, तो ये सब चीज़ें उनके साथ में वो लाए थे।
यहाँ से वो ये सब लेके भारत वापस आ जाते हैं और फिर लोगों ने नाइनटीन सेवन, आ, एटी सेवन में, अगले ही साल सतासी में ओशो को एक बार फिर से अपने पुणे के आश्रम में देखा। उस आश्रम में एक बार फिर से चहलकदमी शुरू हो चुकी थी। अधिकारी जो थे वहाँ पे, ऑफिशियल जो लोग थे, ऑफिसर्स ने यहाँ पे ओशो को और उस आश्रम में लोगों को रहने की अनुमति इस वादे के साथ में दी थी कि आपके जो तीन हज़ार शिष्य हैं, जो आपके फॉलोअर्स हैं और आप यहाँ पे रहेंगे, आप लोग सार्वजनिक तौर पर मतलब पब्लिक प्लेस में कोई भी ऑब्सीन एक्ट नहीं करेंगे, कोई भी अश्लील व्यवहार नहीं करेंगे। साथ ही साथ में आपके जो उत्तेजक भाषण होते हैं ये भी आप इनसे परहेज़ करेंगे, पब्लिक को इस तरह के भाषण भी नहीं देंगे। ये सारी शर्तें मानी जाती हैं। इसके बाद यहाँ पे पुणे में रहना दोबारा शुरू करते हैं। जो तिरानवे रोल्स रॉयस कारें थीं उनके बाद बताया जाता है कि सिर्फ एक मर्सिडीज़ बची थी इस समय पे। कारें दोबारा आ सकती थीं लेकिन इस समय पे अब वो सिर्फ एक मर्सिडीज़ रखा करते थे। इसके साथ ओशो ने क्या किया कि अगले ही साल 1988 में अपना नाम जो था, क्योंकि अभी तक उन्हें भगवान श्री रजनीश के नाम से उनके फॉलोअर्स बुलाते थे, उन्होंने अपना नाम चेंज करके गौतम द बुद्धा रख लिया। जब उन्होंने ये नाम रखा गौतम द बुद्धा, ये क्लेम करते हुए कि मैं जो हूँ वो बुद्ध का, जो गौतम बुद्ध थे उनका अवतार हूँ, तो मैंने इस धरती पे उनके अवतार के तौर पर जन्म लिया। ये बताया जाता है कि उन्होंने जब ये नाम रख लिया, इसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म, उन्हें इसके भारी विरोध झेलना पड़ा। विरोध झेलने के बाद उन्होंने अपना नाम अगले पाँच दिन के अंदर ही चेंज कर दिया। फिर उन्होंने अपना नाम रखा Zorba the Buddha. Zorba the Buddha, एक बार फिर से ये जो नाम था इसको भी क्रिटिसिज्म झेलना पड़ा। इसके चलते उन्हें दोबारा अपना नाम चेंज करना पड़ा और फिर और फिर उन्होंने फाइनली अपना एक नाम रखा जिसके, जिस शब्द से, जिस नाम से जो आप उन्हें आज जानते हैं, ओशो। तो भगवान श्री रजनीश या आचार्य रजनीश फाइनली 1988 में बन जाते हैं ओशो। ओशो का अर्थ था, ओशो जो नाम है इसका मतलब था वो शख्स जिसने अपने आप को सागर में विलीन कर लिया। लेकिन अब अमेरिका से लौटने के बाद में ऐसा कहा जाने लगा, उनके आश्रम में भी ये बातें होती थीं और बताया जाता है कि खुद कई बार ओशो ने भी इस तरह की बातें कही कि अमेरिका में जब उन्हें रखा गया था तो उस जेल के अंदर जहां उन्हें रखा गया था कुछ आ, समय के लिए, वहाँ उन्हें थैलीसियम नाम का इंजेक्शन दिया जाता था, थैलीसियम नाम का एक स्लो पॉइजन दिया जाता था, एक जहर दिया जाता था, जिससे उनके शरीर में दिक्कतें हों और उनकी मौत जल्दी हो जाए। तो ये चीज़ यहाँ पे सामने आती है। साथ में ये भी बताया जाता है कि उन्हें रेडियो एक्टिव वेव्स की से लेस एक चटाई जो थी उस पर बिछाया जा, उस पर सुलाया जाता था। तो उस, उनको उस चटाई के ऊपर सुलाया जाता था जो कि रेडियो एक्टिव वेव्स जिसमें होती थी। खैर, इन सब बातों की कोई पुष्टि अभी तक कोई प्रमाण सामने नहीं आया है, लेकिन ये बातें कही जाती थी।
बताते हैं कि ओशो ने खुद से भी इसके बाद कई बार ये कहा कि मुझमें जहर के जो लक्षण हैं वो मैं देख रहा हूँ, मुझे लगातार जो मेरा रेजिस्टेंस है वो कमज़ोर होता जा रहा है और मुझे अमेरिकी सरकार पर हमेशा से शक था जब वो मेरी बार बार जो बेल थी उसको कैंसिल किए जा रहे थे। तो ये सारी चीज़ें भी सामने आती हैं। लेकिन अब साल 1990 आ गया था, ये उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ नब्बे आता है और ये वही साल था जिस साल ओशो की मृत्यु हुई है, 19 जनवरी 1990 को। तो ये यहाँ पे बताया जाता है कि जब उनकी मृत्यु हुई उसके महज 41 दिन पहले जिस महिला का हमने आपको जिक्र किया था, जो उनकी गर्लफ्रेंड भी रही थी, उनकी प्रेमिका भी रही थी, नाम था क्रिश्चियाना वोल्फ असली नाम, और जो ओशो ने उनका नाम रखा था वो था माँ प्रेम निर्वाणो। तो ये जो महिला थी इनकी रहस्यमय परिस्थितियों में पुणे के उस आश्रम के अंदर मौत हो जाती है। यहाँ पे उनकी जब मौत हो गई और उसके बाद में उन्हें बहुत ही जल्दबाजी में उनका अंतिम संस्कार भी कर दिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें जब होती हैं तो इसके बाद आप ये देखिए कि ये जो साल 1990 था, अब ओशो की मौत जो थी वो करीबन इसके 41 दिन बाद ही होने वाली थी। अब ये कैसे हुआ ये हम आपको एक अलग तरीके से बताते हैं, जो बाद में सामने आई अलग-अलग चीज़ें लोगों ने एक्सेप्ट की हैं जो उनके फॉलोअर्स हैं उनके द्वारा। हुआ क्या, साल 1990 19 जनवरी का दिन था। दोपहर के समय ओशो के एक फॉलोअर हुआ करते थे पुणे के अंदर, डॉक्टर गोकुल गोकानी। तो डॉक्टर गोकुल गोकानी अपने घर पर रेस्ट कर रहे थे। वहाँ पे उनके पास अचानक से फ़ोन आता है ओशो के उस आश्रम से कि उन्हें कहा गया कि आप जल्दी से जल्दी आश्रम आ जाइए, इमरजेंसी है, और आप अपनी इमरजेंसी किट और अपना लेटर हेड ज़रूर लेके आइएगा। ये उन्हें कहा जाता है। उन्होंने पूछा कि कोई बीमार है आश्रम के अंदर या किसी की मृत्यु हो चुकी है या कोई इस तरह की सीरियस चीज़ है। उन्हें कोई इसके बारे में जवाब नहीं दिया गया, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई। ये सीधे जो गोकुल गोकानी थे, डॉक्टर गोकुल गोकानी, आश्रम पहुंच जाते हैं पुणे के, ओशो के आश्रम पहुंचे। 5 मिनट के अंदर ही उनसे जब वो बताया जाता है कि करीबन 2 बजे पहुंचे थे, दो सवा दो के आसपास ही आश्रम पहुंचते हैं। उसके 5 मिनट के बाद ही जो अमृतो, जो असली नाम था जॉन एंड्रयूज, तो अमृतो जो थे वो यहाँ आते हैं, गोकुल गोकानी से मिलते हैं डॉक्टर से, वो उनको बताते हैं, उनको हक करके उनको गले लगा कर बताते हैं, कहते हैं कि ओशो अपना शरीर छोड़ रहे हैं। ये कहते हैं कि ओशो अपना शरीर छोड़ रहे हैं, वो उसके साथ में रोना शुरू कर देते हैं। तो गोकुल गोकानी की भी आंखों में आंसू आंसू आ जाते हैं और वो भी कहते हैं कि मुझे उनसे मिलवाइए, मुझे दिखाइए, मैं उन्हें बचा सकता हूँ। ये सारी चीज़ें होती हैं। तो बताया जाता है कि 2 बजे करीब यहाँ पे पहुँचे थे, लेकिन इसके बावजूद उन्हें अंदर नहीं जाने दिया जाता। जो ओशो का कमरा था जहाँ पे वो मौजूद थे वहाँ पे उन्हें नहीं जाने दिया जाता है, अंदर नहीं जाने दिया गया। और इसके बाद करीबन 3 घंटे निकल जाते हैं। पाँच बजे के आसपास, पाँच बजे के आसपास गोकुल गोकानी को, डॉक्टर को ओशो के कमरे में ले जाया जाता है और जो सिनेरियो था, जो वहाँ पे दृश्य था, वो ये बताते हैं कि अमृतो और जयेश, जयेश जो कि माइकल ब्राइन और अमृतो जो कि जॉन एंड्रयूज, ये दोनों ही ओशो की जो बॉडी थी उसके पास में खड़े हुए थे। और अमृतो ने उसके बाद कहा कि अभी अभी इन्होंने अपना कुछ ही देर पहले शरीर जो है वो छोड़ा है। इस तरह की चीज़ यहाँ पे कही जाती है। इसके बाद में ये कहा जाता है कि उन्होंने अभी अभी अपना शरीर छोड़ा है और अब आपको, मतलब डॉक्टर गोकुल गोकानी को एक डेथ सर्टिफिकेट बनाना है उनका। ये सब क्यों किया जा रहा था? जिससे कि पोस्टमार्टम ना हो पाए। इसके बाद ये जब इनसे कहा जाता है कि आपको एक डेथ सर्टिफिकेट बनाना है, डॉक्टर गोकुल गोकानी आश्चर्यचकित थे कि ये सब कैसे हो गया, उन्हें इतनी देर से तीन घंटे से बाहर बिठा के रखा है, अंदर क्यों नहीं बुलाया गया। उन्होंने पूछा डॉक्टर गोकुल गोकानी ने कि आप इनका पासपोर्ट दे दीजिए, पासपोर्ट दीजिए और मुझे साथ में ये भी देखना होगा उनका एग्जैक्ट नेम के लिए पासपोर्ट और साथ में उनके बर्थ मार्क्स उनकी बॉडी पर कहाँ कहाँ हैं। तो ये बताते हैं डॉक्टर गोकुल कि बॉडी के बॉडी जो थी वो गर्म थी, सॉफ्ट थी और ये समझ में आ रहा था एज अ डॉक्टर वो क्योंकि जानते हैं इतना, तो ये समझ में आ रहा था कि उनकी जो डेथ है वो कुछ ही घंटे, एक घंटे के अंदर अंदर ही हुई है, ज़्यादा समय उसको नहीं हुआ है। इसके बाद उन्होंने पूछा अमृतो और जयेश से कि यहाँ पे आप बताइए कि इनका कॉज ऑफ डेथ क्या लिखना है, यहाँ पे कॉज ऑफ डेथ क्या रहेगा। तो उनसे कहा गया अमृतो और जयेश के द्वारा कि आप यहाँ पे लिख दीजिए कि हार्ट रिलेटेड कोई भी रीज़न जिसकी वजह से यहाँ पे उनकी डेथ हुई है, जिससे हम पोस्टमार्टम को अवॉइड कर सकें, पोस्टमार्टम हमें नहीं कराना है। डॉक्टर गोकानी जो थे वो ये समझते हैं आज भी, ये मानते हैं आज भी पूरी तरह से कि ओशो की जो डेथ हुई थी इतने मिस्टीरियसली, इतने ही आ, क्या कहा जाए कि एक सीक्रेसी के साथ में इसको रखा गया हमेशा, इसमें कोई बड़ा दाल में कुछ काला था, कोई बड़ा झोल था। यहाँ पे उनका जो रीज़न था डेथ का वो आज भी अननोन है कि उन्हें कैसे मारा गया, उन्हें मारा गया था, उनकी मौत कैसे हुई थी। गोकुल गोकानी यहाँ पे ये भी सोच रहे थे कि अमृत और जयेश जो थे वो इतनी देर से वेट क्यों कर रहे थे कि ओशो की जो जान है वो चली जाए, इतनी देर से वो रुके क्यों हुए थे जब वो बाहर आ चुके थे, डॉक्टर बाहर आ चुके थे, तब भी उन्हें अंदर क्यों नहीं बुलाया गया। साथ ही साथ में आश्रम के अंदर पहले से इतने सारे डॉक्टर मौजूद हैं तो फिर बाहर से उन्हें ही क्यों बुलाया गया डेथ सर्टिफिकेट बनाने के लिए। तो ऐसे कई सारे सवाल जो थे वो डॉक्टर गोकुल गोकानी के मन में लगातार गूंज रहे थे, लगातार वो अपने आप से ये सवाल भी उस समय पूछ रहे थे। इसके बाद पुणे आश्रम के इनर सर्कल के अंदर जो जितने मेंबर थे, करीबन 21 मेंबर उस इनर सर्कल में हुआ करते थे, उन्हें बुलाया जाता है। अमृत और जयेश जो थे वहाँ पे वो अपना बयान देना शुरू करते तो कर देते हैं, उन लोगों को बताना शुरू कर देते हैं कि किस तरह से क्या क्या हुआ था ओशो के साथ में। तो यहाँ पे अमृतो जो थे उन्होंने अपना बताना शुरू किया, एक प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट था जो कि उन्होंने पूरा प्रिपेयर करके रखा हुआ था ओशो की डेथ से रिलेटेड। बाकी लोगों को आश्रम के उनको ये बताना शुरू करते हैं, कहते हैं कि ओशो जो थे वो काफ़ी पेन में थे, दर्द में थे, उनकी बॉडी पिछले कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा वीक होती जा रही थी और आधी रात से, कल रात से ही उनकी जो बॉडी थी वो एक्सट्रीमली ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा वीक होने लगी थी।
और सुबह होते होते 19 तारीख की जो सुबह थी, उनकी पल्स जो थी वो इरेगुलर हो गई, वो पल्स उनकी मिल नहीं रही थी और उसके बाद उन्होंने अपना शरीर छोड़ दिया। ऐसा एक लंबा स्टेटमेंट यहाँ पे अमृतों के द्वारा दिया गया था, उसमें कई सारी अलग-अलग चीज़ें बताई गई थी। इसके बाद ये भी बताया गया अमृतो और जयेश के द्वारा कि ओशो ने उन्हें एक तरह से आदेश दिए हैं, कई सारे इंस्ट्रक्शन दिए हैं जो कि बाद में किए जाने हैं। इन्होंने ये भी कहा कि ओशो ने उन्हें, जयेश को ये कहा है कि अब आप जो मेरा ड्रीम है उसको आगे बढ़ाएंगे, मैं अपना ड्रीम आपके लिए छोड़ता हूँ, I leave you my dream. तो ये सारी चीज़ सामने आती है। ये सब चीज़ें जब अमृत और जयेश लोगों को बता रहे थे, इनर सर्कल में करीबन 21 लोग थे, 21 मेंबर्स थे, उनके सामने ये सारी चीज़ें बताई जा रही थी। गोकुल गोकानी भी इससे शौक थे। यहाँ पे बताया गया अमृत और जयेश के द्वारा कि ओशो ने ये कहा है कि वो अपनी बॉडी को ये चाहते थे कि जल्दी से जल्दी उनका अंतिम संस्कार कर दिया जाए, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी। इसके साथ उन्होंने ये कहा कि जो दर्शन करने के लिए, आखिरी दर्शन करने के लिए जो सारे लोग हैं वो काफ़ी दूरी से दर्शन करेंगे, पास नहीं आएगा कोई भी, तो ये भी चीज़ उन्होंने कही है। और इनर सर्कल के जो मेंबर्स थे उनसे आ, किसी भी, किसी से भी ओशो की डेथ के बारे में बात करने के लिए सख्त मनाही की गई कि आप इनकी डेथ के बारे में कभी किसी से ज़्यादा बातचीत नहीं करेंगे। ये सारा एक प-, छोटा सा अनाउंसमेंट था, एक पब्लिक अनाउंसमेंट। ये करने के बाद में जल्दी से जल्दी, बहुत ही इस तरह की जल्दी थी वो कि जैसे किसी चीज़ को छुपाया जा रहा हो, ऐसी जल्दी में ओशो का यहाँ पे अंतिम संस्कार कर दिया जाता है। और बताते हैं करीबन उनकी मृत्यु से करीबन साढ़े पाँच बजे उनकी मृत्यु हुई और साढ़े छः बजे के भीतर भीतर उनका अंतिम संस्कार एक घंटे के अंदर कर दिया गया। ओशो की समाधि पर लिखा गया, ना कभी जन्मा ना कभी मरा, सिर्फ 11 दिसंबर 1931 से 19 जनवरी 1990 के बीच इस पृथ्वी पर भ्रमण किया। ओशो की मृत्यु के तुरंत बाद ही, उनके अंतिम संस्कार के तुरंत बाद ही जयेश जो थे, जो माइकल ब्रायन, वो यहाँ पे चेयरमैन बन जाते हैं पूरे उस इनर सर्कल, इनर सर्कल के, और जो अमृतो थे वो उसके डेप्यूटी बन जाते हैं। तो यहाँ पे ये भी चीज़ सामने आती है। इसके बाद में उन्होंने पूरी तरह से कंट्रोल ले लिया था यहाँ पे ओशो कम्यून का, पुणे के ओशो कम्यून का कंट्रोल, उनके ट्रस्ट का, उनकी प्रॉपर्टीज़ का अपने हाथों में ले लिया। ओशो की उस समय पे जो सेक्रेटरी हुआ करती थी नीलम, जब उन्होंने ओशो की मदर को, अच्छा आपको ये बता दें कि ओशो की माँ जो थी वो वहीं पे उसी आश्रम में मौजूद थी, उन्हें भी नहीं बताया गया कि ओशो की तबीयत किस तरह से ख़राब हो रही है या उनका अंतिम समय चल रहा है, इस तरह की बात उन्हें भी नहीं बताई गई। ओशो की माँ को जब उनकी सेक्रेटरी नीलम ने ये बताया जाके कि आपके जो बेटे हैं, जो ओशो हैं, वो अब इस दुनिया में नहीं है, तो उनका कहना था कि Neelam, they have killed him, Neelam उन्होंने उसे मार दिया। तो ये उनकी माँ ने कहा था। कई सारे सवाल इसके बाद खड़े हुए ओशो की डेथ के बाद, और गोकुल गोकानी जी ने भी कई सारे सवाल उठाए। ये इस तरह के कुछ सवाल थे कि अगर ओशो की डेथ नेचुरल थी, अगर उनकी डेथ नेचुरल कॉज से हुई थी, एक नेचुरल डेथ थी जैसा कि अमृतों ने क्लेम किया आके सामने, तो फिर क्या ज़रूरत थी इतनी ज़्यादा सीक्रेसी रखने की, इतने ज़्यादा एक सीक्रेट तरीके से इसको रखने की क्या ज़रूरत थी जब डेथ का समय था, जब उस समय पे जब वो उनकी डेथ हुई थी। साथ में दूसरा सवाल सामने आता है कि जब क्यों डॉक्टर गोकानी को इतनी जल्दबाजी में बुलाया गया कम्यून डेथ सर्टिफिकेट इशू करने के लिए, और साथ में जब उन्हें बुलाया गया था तो यहाँ पे उन्हें मिलने क्यों नहीं दिया गया ओशो से, उनकी जान क्यों नहीं बचाने दी गई, जबकि तीन घंटे का करीबन समय पता चल रहा था साफ तौर पर कि यहाँ पे ओशो की जब गोकुल गोकानी पहुँचे आश्रम में तब से लेकर ओशो की डेथ तक करीबन तीन घंटे का समय बीच में रहा है, तो उन्हें क्यों नहीं अंदर जाने दिया और उसके बाद ओशो का अंतिम संस्कार इतनी जल्दबाजी में क्यों कर दिया गया। ये सारे सवाल खड़े हुए और इसके साथ डॉक्टर गोकुल गोकानी ने ये भी कहा, उन्होंने ये कहा कि वो चाहते हैं कि जो वीडियो फुटेज हो वो सामने दी जाए। उन्होंने कहा कि मैं वीडियो फुटेज देखना चाहता हूँ क्योंकि मैं इस चीज़ पर बिलीव करूँ कि ओशो ने जयेश को, अमृतो को ये कहा है कि I leave you my dream, मतलब मैं अपना पूरा सब कुछ आपके लिए छोड़कर जा रहा हूँ और आप लोग इसको आगे बढ़ाइए। तो ये जो स्टोरी मेरे सामने रखी जा रही है इस पर मैं बिलीव करने के लिए वीडियो देखना चाहता हूँ। उन्होंने ये बताया सामने साफ तौर पर कि ओशो का हर मोमेंट का वीडियो बनाया जाता था कम्यून के द्वारा। लोग जो थे आश्रम के वो उनका हर एक मोमेंट के वीडियो बनाते थे, इवन जब वो बाथरूम जाने वाले होते थे उस समय तक का भी वीडियो बनाया जाता था। तो ये सारी चीज़ें सामने आती हैं। इसी के साथ जब उन्होंने ये कहा कि आ, ऐसा कैसे हो सकता है कि ओशो का कोई भी वीडियो नहीं बनाया गया और यहाँ तक कि एक भी ऑडियो टेप नहीं लिया गया, जब वो अपने जीवन का सबसे एक महत्वपूर्ण जो एक अपना प्रवचन था वो दे रहे थे, जब वो ये बता रहे थे कि वो किसी को एक मीडियम की तरह यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं, कि वो यहाँ पे जयेश को या अमृतों को अपना जो ड्रीम है, जो उनका सपना है वो बताने वाले हैं, उसको आगे बढ़ाने के लिए उनको आगे रखने वाले हैं। तो ये सब किसी ने भी रिकॉर्ड क्यों नहीं किया किसी वीडियो या ऑडियो के फॉर्म में। ये सारी चीज़ें उन्होंने लगातार यहाँ पे उठाना शुरू कर दिया। तो ये सारी चीज़ें चलती रहीं। जयेश और अमृतो ये दोनों ओशो के आगे जो जितने आश्रम थे भारत में, भारत के बाहर, इनको संभालने लगे। ये सारी चीज़ें चली, लेकिन उस समय तक कई लोगों ने, कई ऐसे महत्वपूर्ण लोग जो उस समय पर अगर, अगर सामने आके इन चीज़ों को उठाते तो कहानी आज कुछ और होती, लेकिन किसी ने उन चीज़ों को उठाया नहीं। और उसके बाद में 2013 आता है। 2013 में जयेश ने, जो कि माइकल ब्रायन था, माइकल ब्रायन ने यहाँ पे क्या किया, उन्होंने ओशो की जो वसीयत थी उसको यूरोप की एक अदालत में उसे क्लेम किया। उन्होंने कहा कि जो तमाम प्रॉपर्टी है वो इन लोगों को दे दी जाए, उसका दावा किया वो वसीयत पेश करके। जब ये बात सामने आई तो बताया जाता है कि पुणे के ही एक और ओशो के फॉलोअर थे योगेश ठक्कर। तो जो फॉलोअर हैं योगेश ठक्कर ओशो के, उन्होंने यहाँ पे इस वसीयत को चैलेंज किया कोर्ट में, और साथ में ये भी बताया जाता है कि बाद में ये जो वसीयत थी वो जाली भी पेश हुई, वो जाली निकली जब फोरेंसिक उसकी जांच कराई गई। ठक्कर ये क्लेम करते हैं, जो पुणे के ओशो के फॉलोअर हैं पुराने, वो ये क्लेम करते हैं कि जो विल थी, जो वसीयत दिखाई गई वो फेक थी। साथ ही साथ में उन्होंने ये भी बताया कि सौ करोड़ रुपए का सौ करोड़ रुपए का एक इलीगल ट्रांसफ़र किया गया है ओशो इंटरनेशनल फाउंडेशन से जो कि एक पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है ओशो इंटरनेशनल फाउंडेशन, और उस पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट से Osho multimedia and resort private limited जो एक प्राइवेट कंपनी है उसमें 100 करोड़ रुपए का इलीगल ट्रांसफ़र किया गया है। और ऐसी जो प्रॉपर्टीज़ हैं ओशो की कई सारी हैं, पुणे की खुद की जो प्रॉपर्टी है वो 1000 करोड़ रुपए करीबन उसकी कीमत है। साथ में अलग-अलग देश और दुनिया में कहाँ कहाँ प्रॉपर्टी हैं इसके बारे में उन्हें नहीं पता। वो ये भी कहते हैं कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से, तो आईपी जो रूल्स हैं, आईपी राइट से इनको यहाँ पे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से ओशो के जितने वीडियोज़ हैं, जो भी बाकी उनके प्रवचन हैं, उनकी किताबें हैं, इनसे हर साल 100 करोड़ रुपए का मुनाफा, 100 करोड़ रुपए का प्रॉफिट होता है, ये लोग इससे कमाई करते हैं। साथ में उन्होंने ये कहा कि जब, आ, योगेश ठक्कर ने विल के बारे में, वसीयत के बारे में पूछना चाहा तो उनकी एंट्री को बैन कर दिया पुणे के आश्रम में। ये सारी चीज़ें सामने आती हैं। वो साफ तौर पर ये कहते हैं कि करीबन 20 कंपनियां यूरोप में हैं ऐसी जिनको ये लोग चला रहे हैं और 800 करोड़ रुपए ये लोग अभी तक यहाँ पे गबन कर चुके हैं, यहाँ पे इलीगल उसका ट्रांसफ़र हो चुका है। वो मुख-, मुखर तरीके से सामने आके ये आरोप लगाते हैं कि आए दिन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, अ, के नाम पर ये जो ज्यूरिख में, स्विट्ज़रलैंड में, अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम में, यूके में लेन देन जो है वो लगातार हो रहा है ओशो के नाम पे और गैर कानूनी तरीके से ये लोग इसको जारी रखे हुए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि इसके पीछे ओशो इंटरनेशनल फाउंडेशन के 6 ट्रस्टीज़ का ना का हाथ है, वो लोग इसके पीछे हैं। ठक्कर के मुताबिक ये लोग जो हैं अलग-अलग बैंक के खातों का इस्तेमाल यहाँ पे कर रहे हैं और ओशो की जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है उससे होने वाली जो कमाई है उसका मिसयूज़ कर रहे हैं। साथ में ओशो इंटरनेशनल फाउंडेशन के ट्रस्टीज़ के खिलाफ उन्होंने 2013 नवंबर के अंदर एफआईआर भी दर्ज कराई थी। तो आरोप कई सारे उन्होंने लगाए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि ये जो वसीयत है वो भी फर्जी तैयार की हुई थी। ये सारे के सारे आरोप लगातार लगते चले जा रहे हैं और ये सब चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। लेकिन आप ये देखिए कि ओशो की डेथ जो थी, जो उनकी मौत हुई, वो आज भी रहस्य बनी हुई है कि आखिर उस दिन, उस दोपहर में उनके साथ में क्या हुआ था। तो दोस्तों ये था आज का हमारा एपिसोड ओशो के ऊपर। उनकी लाइफ जितनी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल रही, डेथ उतनी ही ज़्यादा मिस्टीरियस है और आज तक है उस पर कई सारे सवाल उठते नज़र आए हैं और कई सारे आरोप भी लोगों पर लगते रहे हैं, लेकिन इसका निष्कर्ष अभी तक कुछ भी नहीं निकला है। ये था हमारा आज का एपिसोड। बहुत दिनों से आप लोगों की डिमांड आ रही थी कि ओशो के ऊपर एक वीडियो किया जाए और हम लोग ये वेट कर रहे थे कि हम आपके लिए ओशो का वीडियो जो है वो लेकर आएंगे अपने सौवें एपिसोड पर। तो ये हमारा सौवां एपिसोड है, हंड्रेड एपिसोड आप लोगों के लिए हाजिर है। आपने इस सीरीज़ को अभी तक बहुत ज़्यादा प्यार दिया है, उम्मीद है कि आगे भी आप इसको ऐसे ही सराहेंगे। हम आपके लिए बहुत ज़्यादा डिटेल रिसर्च करने के बाद में।
अपने जो वीडियो हैं वो आपके लिए बनाते हैं, रिसर्च लाई, लाई जाती है, उसके बाद में आपके सामने पेश किया जाता है। ऐसे ही पसंद करते रहिए, कमेंट करते रहिए और अपने टॉपिक्स जो हैं वो भी लगातार ऐसे ही बताते रहिए। हम भी आपके लिए और भी टॉपिक्स लेकर आते रहेंगे। कोई भी समस्या है, कोई भी बातचीत करनी है, सवाल है तो आप मुझसे मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स पर जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक, जहाँ भी आप जुड़ना चाहें। इसी के साथ में कोई भी कमेंट है तो वो भी आप, आ, कोई भी आपकी राय है तो आप कमेंट में दे सकते हैं। और याद रखिएगा, एक बार एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर आपको जाना है, वहाँ पे जाके studyiq के जितने कोर्सेज़ हैं, आप या आपकी पहचान में कोई, आपके रिलेटिव्स में, भाई बहन, कोई भी यूपीएससी की अगर तैयारी कर रहे हैं, एक बार ज़रूर उन्हें ये लिंक भेजिएगा, उन्हें बताइएगा कि बहुत अच्छे कोर्सेज़ लेकर आए हैं, बेस्ट स्टडी मटेरियल है, बेस्ट अफोर्डेबल रेट्स में आपके लिए आपको दिया जा रहा है और उस पर बड़ा डिस्काउंट पाने के लिए सिर्फ एक कोड लगाना है, VJLIVE। ये आपका कोड है, इसको याद रखना है। ये कोड लगाते ही एक बड़ा डिस्काउंट पाएंगे, अपनी तैयारी को मजबूत बनाएंगे। तो अब मिलते हैं एपिसो-, अगले एपिसोड में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।